तो मैं चैनल आप्टे शिवासत हो जैसा कि डेली स्कूल होंवक आप इस चैनल पर देख सकते हैं तो आज का होंवक इस स्टार्ट करते हैं फर्स सब्जेक्ट है हिंदी, हिंदी में बच्चों को राइटिंग करने के लिए दिया गया है तो in this step बच्चों की राइटिंग इंप्रूफ करने के लिए आप बच्चों को राइटिंग वक देंगे तो यहाँ पर रमन, घर, पर, चल, इधर, उधर, मत, कर तो in this step बच्चों को राइटिंग वक देना है then after बच्चों को कॉस लेकर गया तक आप राइट करने के लिए देंगे तो जो वे मैंने बताया था था, स्केल से राइट करके बच्चों को five line ब्रॉ करके आपको देना है इस line में बच्चे चा नहीं राइट करेंगे चा बच्चे नीजे से राइट करेंगे तो in this step आपको अपने बच्चों को प्रेक्टिस करने के लिए कास लेकर गया आप तक राइट करने के लिए देना है then next subject is next subject है math math पर बच्चों को match it करने के लिए दिया गया है तो यहाँ बच्चों को numerals की साथ numbers name को match करना है तो यहाँ पर मैंने 1 से लिकी 10 तक दिया हुआ है और numbers name तो बच्चे को उस numerals को numbers name में find out करके उसे match करना है तो यहाँ पर 1 है तो बच्चे को one इसमें से find out करना है where is one here is one तो बच्चे को one से one को match कर देना है क्योंकि यह सब activities एक्जाम में आने वाली है तो इसलिए मैं अपने डॉर्टर की इस चीज की practice करा रहे हूं then after missing number in each row यहाँ पर मैंने वान से लेकि 20 तक के number में missing किया हुआ है और यहाँ पर बच्चे को इसे complete करना होगा जैसे यहाँ पर one है और मैंने यहाँ पर two, three miss करके four write किया और five miss कर दिया तो बच्चे को अपने आप according इसे complete करना है तो one, two, three, four, five तो sequence में बच्चों को complete करना 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, so in the stat बच्चो का math का आज का homework होगा, next object is, next object है, wobble sounds, तो wobble sounds तो वैसे हम लोगों ने बच्चो को 10-10 taught की होए हैं, बट आएंगे exam में 55 wobble sounds, तो आपको 55 wobble sounds की practice करानी है, A, E, I, O, U and complete the words, इसी में से बच्चो को miss कर दिया जाएगा spelling और बच्चो को से complete करना होगा, तो ये activities कराने की बाद हम tomorrow बच्चो को complete करने के लिए देंगे spelling, वो उस चीज़ को complete करेंगे, तो हमें पता चले जाएगा कि बच्चे को understood हो गया है, तो यहाँ पर wobble sounds A से 5 words, wobble sounds E से 5 words, wobble sounds I से 5 words, wobble sounds O से 5 words and wobble sounds U से 5 words बच्चो को write करने है, तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो मैं